अहिंसा का पालन करने वाले एक जैन मुनी के लिए युद्ध अपने आप में एक दुरलब घटना है परन्तु इस घटना के माध्यम से जैन आचारे कालक में ये सिद्ध कर दिया कि अन्याय का बदला लेने के लिए अगर जरूरत पड़े तो एक जैन मुनी भी कुशल योध्धा साबित हो सकता है आचारे कालक का जन्म शत्रिय राच परिवार में हुआ था उनके पिता का नाम वैर सिंग और माता का नाम सुरसुंदरी था उनकी सरस्वती नाम की एक बहन भी थी वे धारा नगरी के रहने वाले थे गुणा कर मुनी की प्रिणना से उन्होंने ग्रिहस्थ अवस्था का त्याग कर साधु जीवन स्वीकार किया उनके साध जैन साधवी बन गई अपनी विद्वता के चलते समय के साथ वो आचारे भी बन गई विहार करते करते वो उजैन पधारे वहां का राजा था गर्द भिल वो साधवी सरस्वती के सौन्दर पर मुग्ध हो गया राजा के आदेश का पालन कर राज पुरुशों ने उसका अपारण कर लिया। आचारे ने राज सभा में उपस्थित होकर राजा को समझाने का प्रयत्न किया। मगर राजा पर उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा। अहिंसा का पालन करने वाले आचारे का शात्र तेज जाग उठा। उन्होंने राजा को सबक सिखाने का द्रण निश्य कर लिया। बिना कूट नीती के ये संभव नहीं था। उन्होंने सरुप्रधम खुद को एक विशुप्त के रूप में प्रस्तुत किया। समय के साथ व वो विहार करते हुए भारत के बाहर इरान तक पहुँच गए और वहां की एक लड़ाकू कौम शक के साथ मित्रता की। बिखर हुए शकों को एकत्र कर और उन्हें राजनीती का बाट पढ़ा कर उन्होंने शक्ति शाली दिखने वाले उज्यैन के राजा के समक्ष युत क के लिए लाखडा किया। गर्द भिल राजा उस समय इतना सशक्त था उसके लिए ये सिना कोई महा तो नहीं रखती थी। वो एक रास भी विद्या का ग्याता था। उस विद्या के ब्रभाव से वो हजारों शत्रों को एक साथ नश्ट कर सकता था। मगर आचारे ने अप कर दो